चलिए सभी को गुड इवनिंग, सभी को गुड इवनिंग, सभी को गुड इवनिंग, सभी को गुड इवनिंग। चलिए स्टार्ट करें। चलिए तो पहला क्वेश्चन आपका दिया गया है, प्रदेश में नवाबगंज पक्षी विहार कहां पर स्थित है? प्रदेश में नवाबगंज पक्षी विहार कहां पर स्थित है? यहां पर जवाब देना है, इसका आंसर में से राइट क्या हो जाएगा। चलिए 106 नंबर का ऑप्शन देना है। नवाबगंज दोस्तों याद रखिए, जब आप लोग लखनऊ जा रहे होते हैं वहां पर एक जिला मिलता है उन्नाव, जो कि लखनऊ से जुड़ा हुआ है। यहाँ पर आंसर जिसका आया डी नंबर बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा डी नंबर। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि प्रदेश में सर्वप्रथम किस पक्षी विहार की स्थापना की गई थी? प्रदेश में सर्वप्रथम किस पक्षी विहार की स्थापना की गई? सांडी नवाब, समान पक्षी विहार या सूर सरोवर पक्षी विहार? यहाँ पर देखिए 107 को ऑप्शन देना है। ये भी आपका जवाब होगा बी नंबर, नवाबगंज पक्षी विहार। सबसे पहले नवाबगंज पक्षी विहार आपका ये आपका है, ठीक है ना। यहाँ पर दोस्तों अगर आप बात करें कि सांडी पक्षी विहार तो आपके हरदोई में है, कहाँ पर है? तो आपके हरदोई में है। समान पक्षी विहार की बात करें तो कहाँ पर है? तो आपके मैनपुरी में है। यहाँ पर याद रखिए समान पक्षी विहार। सूर सरोवर आपके आगरा में। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि प्रदेश का सर्वाधिक विस्तृत पक्षी विहार कौन सा है? प्रदेश का सर्वाधिक विस्तृत मतलब सबसे बड़ा पक्षी विहार पूछा गया है। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए लाख शब्द लिखा है ना, लाख, और लाख बड़ा तो होता ही है, तो यहाँ पर हो जाएगा लाख बहोसी पक्षी विहार, जो कि कहाँ पर है? ये है आपकी इत्र नगरी कन्नौज में है। कहाँ पर है? इत्र नगरी कन्नौज, इसका आंसर राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्न का सही सुमेलित करना है, इसमें से सही सुमेलित इनमें से कौन सा हो सकता है? नवाबगंज पक्षी विहार अभी हमने बताया कहाँ पर है, उन्नाव में आपका हो जाएगा, दो हो जाएगा। ओखला पक्षी विहार कहाँ पर है? तो आपके गौतम बुद्ध नगर में हो जाएगा। समसपुर पक्षी विहार की अगर बात करें, समसपुर पक्षी विहार आपके रायबरेली में है, यहाँ पर फोर हो जाएगा। पार्वती अरंगा पक्षी विहार कहाँ पर है? तो आपके गोंडा में है, तो यहाँ पर वन हो जाएगा। ऑप्शन देखिए आपका बी नंबर यहाँ पर मैच कर रहा होगा, है ना। यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है, सोनभद्र में निम्न धातुओं में से कौन सी पाई जाती है, सही कूट बताना है। सोनभद्र दोस्तों जो कि चार आपके जो राज्य हैं उनको स्पर्श करता है, और यहाँ पर कह रहे हैं कौन सी धातु है, यहाँ पर कौन सी धातु पाई जाती है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, यहाँ पर यूरेनियम तो आपका नहीं है क्योंकि यूरेनियम आपके ललितपुर में है। कहाँ पर है? ललितपुर में है, तो ये तो ऑप्शन आपका होगा नहीं। यहाँ पर एंड्रासुलाइट, यहाँ पर आपका पाइराइट और डोलोमाइट, है ना। यहाँ पर आंसर जिसका आया है बी नंबर बिल्कुल राइट हो जाएगा, दो तीन चार इसका आंसर। यहाँ पर कह रहा है कि निम्न में से कौन सा वृक्ष जो कभी सामाजिक वानिकी में लोकप्रिय था, अब यह पारिस्थितिकी आतंकवादी माना जाता है। मतलब दोस्तों क्या था कि बहुत पहले क्या था कि इसको लगाने से थोड़ा सा लोगों को लगता था कि हाँ ठीक है, है ना। लेकिन यहाँ पर जो आंसर आपका दिया गया है क्या, यहाँ पर यूकेलिप्टस दोस्तों अब ये आतंकवादी घोषित हो गया है, क्योंकि मौसम तो इधर उधर हो गया ना, पहले मौसम तो सेम रखता था तो लगता नहीं था कि हाँ ठीक है, लेकिन जब दिक्कतें आई हैं तो लगा है कि नहीं ये बहुत खतरनाक पेड़ आपका है, ठीक है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि प्रदेश का सबसे छोटा वन्यजीव विहार कौन सा है? प्रदेश का सबसे छोटा वन्य जीव विहार कौन सा है? एक सौ बारह नंबर। यहाँ पर दोस्तों एक सौ बारह नंबर की अगर बात करें दोस्तों, यहाँ पर जो आंसर है बी नंबर या ए नंबर, बी नंबर या ए नंबर, ए नंबर होगा महावीर स्वामी वन्य जीव विहार जो ललितपुर में है दोस्तों, ललितपुर इसका आंसर है। यहाँ पर ए नंबर इसका राइट हो जाएगा। यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार देश के कुल भौगोलिक क्षेत्र के कितने भाग पर वन होना चाहिए। दोस्तों एक नीति लाई गई थी, इस नीति के अनुसार कहा गया था कि कितने क्षेत्रफल पर वन होना चाहिए जिससे पर्यावरण जो संतुलन है वह बना रहे।
तो देखिए <clears throat> आपने पढ़ा होगा लगभग तैंतीस परसेंट, क्या पढ़ा होगा? लगभग तैंतीस परसेंट पढ़ा है, और लगभग तैंतीस पढ़ा है तो इसमें कोई ना कोई ऑप्शन तो दिख ही रहा होगा ना। यहाँ पर आंसर आपका हो जाएगा डी नंबर एक बटे तीन आपका आंसर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि राज्य में एस्बेस्टस कहाँ पाए जाते हैं? राज्य में एस्बेस्टास जो पाया जाता है कहाँ पर पाया जाता है? चलिए एस्बेस्टास आपको मिलता है मिर्जापुर में। कहाँ पर? मिर्जापुर इसका आंसर लगाना है, ऑप्शन सी बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि प्रदेश में सर्वप्रथम उन्नीस सौ सत्तावन में किस वन्यजीव विहार की स्थापना की गई थी? उन्नीस सौ सत्तावन में सबसे पहले वन्यजीव अभ्यारण्य, यहाँ पर देखो, देखो वन्यजीव पूछ रहा है ना कि पक्षी विहार पूछ रहा है। पक्षी विहार होता तो हम लोग कहाँ पर आते? नवाबगंज पक्षी विहार आते उन्नाव में। लेकिन यहाँ पर वन्यजीव विहार पूछा है तो आपका ये है आपका चंद्रप्रभा वन्यजीव विहार चंदौली, चा से चंदौली, चंद से चंद्रप्रभा, और ये आपके उन्नीस सौ सत्तावन में। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि राज्य में एक बब्बर शेर सफारी स्थापित किया जा रहा है। दोस्तों ये स्थापित हो चुका है, है ना, और ये आपके कहाँ पर है? तो ऑप्शन क्या बनेगा? इटावा में है दोस्तों। इटावा की अगर बात करें दोस्तों, एक ऐसा आपका जिला है जहां पर क्या है ना, मिट्टी का कटाव ज्यादा होता है, है ना, नदी का जो न, नाली अपरदन जो होता है वो यहाँ पर ज्यादा होता है। यहाँ पर अगला क्वेश्चन दिया है, उत्तर प्रदेश में यूरेनियम कहाँ पाया जाता है? वेरी वेरी आईएमपी क्वेश्चन आपका दिया गया है। यूरेनियम की अगर बात आती है तो दोस्तों आप बताएंगे क्या, यहाँ पर ललितपुर जो आपका आंसर है ए नंबर है राइट हो जाएगा, ललितपुर हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है वन नवीकरणीय संसाधन, वन नवीकरणीय संसाधन में से यहाँ पर दिया है वन क्या है, नवीकरण संसाधन है। फिर कह रहा है कारण कि ये पर्यावरण की गुणवत्ता को बढ़ाते हैं, ठीक है। तो ये बताइए क्या दोनों पॉइंट सही है? क्या क्या दोनों पॉइंट सही हैं? जी हाँ, दोनों पॉइंट हैं कि वन जो है नवीकरण संसाधन है, ठीक है ना। दूसरी बात अगर बात करें कि क्या पर्यावरण की गुणवत्ता को बढ़ाते हैं तो नवीकरण गुणवत्ता के ऊपर नहीं जाएगा, ठीक है ना। तो इसका आंसर हो जाएगा ए और आर सही है, लेकिन आर ए की व्याख्या सही नहीं कर रहा है। ये जो कह रहा है ये इसके अकॉर्डिंग ये सही नहीं कह रहा है, गुणवत्ता नहीं कहेंगे, ठीक है ना। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि द ऑपरेशन ग्रीन परियोजना का उत्तर प्रदेश में शुभारंभ जो हुआ ये कब हुआ था? चलिए यहाँ पर ऑपरेशन ग्रीन परियोजना लेखपाल में ऐसे क्वेश्चन हमने बहुत पढ़ाया है। देखिए आपका आंसर क्या हो जाएगा 2001 में, 2001 जो आंसर है यहाँ पर सी नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइएगा कि राष्ट्रीय उद्यान दुधवा जो कि लखीमपुर खीरी को बाघ परियोजना में कब सम्मिलित किया गया था? लखीमपुर खीरी जो कि बाघ परियोजना है इसको सम्मिलित जो किया गया ये कब किया गया था? यहाँ पर देखिए ये उन्नीस सौ सत्तासी अट्ठासी, याद रखिए उन्नीस सौ सत्तासी अट्ठासी इसका जो आंसर है यहाँ पर है राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है निम्न का निम्नलिखित में या सुमेलित करना है, यहाँ पर सही सुमेलित करना है। यहाँ पर देखिए एक सौ इक्कीस का जो ऑप्शन है इनमें से राइट क्या हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जो आपका सोनभद्र है, सोनभद्र में क्या मिलता है? चूने का पत्थर मिल जाएगा, यहाँ पर फोर करिए। पीलीभीत में क्या मिलता है? तो ग्लास सैंड मिलते हैं, ठीक है, मतलब शीशे वाली बालू, यहाँ पर इसका थ्री कर दीजिए। यहाँ पर दिया गया है क्या, ललितपुर, ललितपुर में क्या मिलता है? तो दोस्तों तांबा मिलता है, यहाँ पर दो हो जाएगा। मिर्जापुर मिलता है नॉन प्लास्टिक फायर के लिए, है ना, यहाँ पर इसका वन हो जाएगा। तो ऑप्शन देखिए इसका बी नंबर है राइट हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि निम्न जनपदों में कौन सर्वाधिक वन आच्छादित है। अब ये बताइएगा बाईस नंबर में जो ऑप्शन है यहाँ पर बाईस नंबर में वो सोनभद्र है, सोनभद्र में दोस्तों वन जो आपके हैं बहुत हैं, तो यहाँ पर आंसर आपका बी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सुराताल पक्षी विहार स्थित है, सुराताल पक्षी विहार जो स्थित है ये आपके कहाँ पर स्थित है? एक सौ तेईस को ऑप्शन देना है।
123 की अगर बात करें तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? 123 नंबर में। चलिए, ये आपके बलिया में है दोस्तों। कहाँ पर है? आपके बलिया में। जवाब देखिए सबके सही आ रहे हैं और उम्मीद है कि काफी अच्छी तरीके से आप लोगों की तैयारी है, बयां और बेहतर तरीके से रिवीजन कर रहा है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है, निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? कौन सही सुमेलित नहीं है? कोयला सोनभद्र, बलुआ पत्थर मिर्जापुर, सिल्का बालू इलाहाबाद और यूरेनियम झांसी। अब आप बताइए क्या यूरेनियम यहाँ पर है? क्या यूरेनियम कहाँ पर है? आपके ललितपुर में है। तो ललितपुर है तो ऑप्शन देखिए डी नंबर यहाँ पर गलत हो जाएगा, ठीक है ना। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि प्रदेश का सबसे बड़ा वन्य जीव विहार इनमें से कौन सा है? चलिए बताइएगा कि प्रदेश का सबसे बड़ा वन्य जीव विहार इनमें से कौन है? 125 नंबर में 125 को ऑप्शन देना है दोस्तों, याद रखिएगा प्रदेश का सबसे बड़ा वन्य जीव विहार पूछा गया है, बड़ा पूछा गया है, पुराना नहीं पूछा गया है, है ना। यहाँ पर हस्तिनापुर जो आपका दिया है ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। चंद्रप्रभा जो आपका है दोस्तों ये पुराना है, ये पुराना है जो कि आपके उन्नीस सौ सत्तावन में बना था। पुराना पूछता तो चंद्रप्रभा चंदौली बताते, यहाँ पर हस्तिनापुर जो आपका है ये ऑप्शन सी बनेगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज कौन से हैं? उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले सबसे प्रमुख खनिज इनमें से कौन? एक सौ छब्बीस नंबर में। यहाँ पर दोस्तों देखिए उत्तर प्रदेश में ये डोलोमाइट आपका है और ये जो आपका है रॉक फास्फेट, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है सही सुमेलित करना है, सही कूट को सुमेलित करना है, क्या आंसर हो सकता है? यहाँ पर देखिए सोनभद्र की अगर बात करते हैं तो सोनभद्र में दोस्तों मिलेगा चूना पत्थर मिलेगा, दो हो जाएगा। ललितपुर की अगर बात करें दोस्तों तांबा देखिए मिल गया है ना, यहाँ पर क्या हो गया आपका थ्री हो गया। इलाहाबाद में तो वही आपका जो सैंड थी अर्थात सिल्का बालू थी, यहाँ पर देखिए वन हो जाएगा, तो ऑप्शन क्या बनेगा यहाँ पर आपका सी नंबर है राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है निम्न में से कौन सा एक खनिज उत्तर प्रदेश में नहीं पाया जाता है? उत्तर प्रदेश में कौन सा एक खनिज नहीं पाया जाता है? यहाँ पर जवाब दीजिए चूना पत्थर, अभ्रक, बॉक्साइट या जिप्सम। यहाँ पर देख सकते हो अट्ठाईस नंबर है, याद रखिए अभ्रक आपके उत्तर प्रदेश में नहीं पाया जाता है। कौन है? अभ्रक। देखिए सबका जवाब बिल्कुल सही है, ऑप्शन आपका बनेगा यहाँ पर आपका बी नंबर है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है यूरेनियम कहाँ मिलता है? बताइए यूरेनियम जो मिलता है कहाँ मिलता है? यूरेनियम कहाँ मिलता है? एक सौ उनतीस ऑप्शन देना है। यूरेनियम कहाँ मिलता है? यूरेनियम ललितपुर, बिल्कुल सही है, ऑप्शन सी हो गया। अगला क्वेश्चन दिया गया है निम्न में से किसका प्रयोग राष्ट्रीय जलमार्ग के रूप में किया जा रहा है? किसका प्रयोग राष्ट्रीय जलमार्ग के रूप में किया जा रहा है? यहाँ पर देखिए हमने इसके पिछले वाली भी क्लास में बताया था वाटर हाईवे वन जो आपका सबसे बड़ा यहाँ पर जल मार्ग आपका है, है ना, वाटर हाईवे वन। यहाँ पर आंसर जो है ये इलाहाबाद से हल्दिया के मध्य आपका है जो कि गंगा में है, तो ऑप्शन बनेगा क्या यहाँ पर ए नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि लखनऊ योजना संबंधित है विकास से, वही लखनऊ योजना जो आपकी है ये किससे जुड़ी है बताइएगा? स्वास्थ्य से, आवास से, विद्युत शक्ति से या सड़कों से है? एक सौ इकतीस को ऑप्शन देना है। यहाँ पर एक सौ इकतीस को ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी नंबर है, सड़कों के विकास से संबंधित है लखनऊ योजना, नोट कर लीजिएगा। ये क्वेश्चन आपके बहुत बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि पूरा पश्चिम और उत्तर दक्षिण कॉरिडोर जो सिक्स लेन है या राष्ट्रीय जलमार्ग जो राष्ट्रीय राजमार्ग एक दूसरे को मिलने का स्थान क्या है? तो भैया देखिए जो आपका प्यारा सा ये भारत है ना, इसमें से क्या है, जो ये कॉरिडोर होते हैं, है ना, ये मिलने वाले जो आपके सिक्स लेन हैं, ये मिलते कहाँ पर हैं, ये आपके मिलेंगे कहाँ पर, ऑप्शन सी झांसी में मिलते हैं। ऑप्शन बनेगा यहाँ पर C number. Good evening, good evening, good evening. अगला क्वेश्चन है कि जीटी रोड कहाँ से नहीं गुजरती है, जीटी रोड कहाँ से नहीं गुजरती है। दोस्तों याद रखिए इलाहाबाद जाइए तो जीटी रोड आगरा भी है, मुगलसराय है, लेकिन अलीगढ़ यहाँ पर आंसर है सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या तीन से नहीं जुड़ा है। राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या तीन से नहीं जुड़ा है। देखिए यहाँ पर आपका आगरा तो जुड़ा ही जुड़ा है, धुले भी है, ग्वालियर है, लेकिन जो भोपाल है भैया, भोपाल ये तीन से आपका नहीं जुड़ा है। इसे नोट करिएगा। जितना ज़्यादा से ज़्यादा नया क्वेश्चन मिलता है उसको ज़्यादा से ज़्यादा बार पढ़ने का प्रयास करें। जब ज़्यादा से ज़्यादा बार पढ़ेंगे ऑटोमेटिक बिल्कुल जबान में रट जाएगा। और हमारे चैनल से जुड़े हैं तो बस ये चैनल रिवीजन के लिए होता है, हमेशा देखते हैं, प्रैक्टिस कराते हैं। जितना प्रैक्टिस आपके एग्जाम के समय कर लेंगे उससे बेहतर आपकी कोई चीज़ नहीं होती है, ठीक है ना। आगे बढ़िएगा, सही सुमेलित करना है। यहाँ पर एक सौ पैंतीस नंबर आपसे दिया गया, एक सौ पैंतीस नंबर में क्या सही हो सकता है। तो देखिए यहाँ पर कुछ आपके हवाई अड्डे दिए गए हैं, तो ऑप्शन का यूज करिए और ऑप्शन के अनुसार जवाब दीजिए। इलाहाबाद अगर आप जाते हैं भाई तो इलाहाबाद में एक हवाई अड्डा है, कौन? बमरौली। कौन है? बमरौली, ठीक है। कानपुर अगर आते हैं तो कानपुर में आपको मिलेगा चकेरी। क्या मिलेगा? चकेरी। लखनऊ अगर जाते हैं तो लखनऊ में अमोसी एयरपोर्ट है, है ना, यहाँ पर वन हो जाएगा। और वाराणसी में क्या है? बाबतपुर है, तो यहाँ पर दो हो जाएगा। देखिए कोई ऑप्शन मिल गया है, यहाँ पर ऑप्शन डी नंबर इसका देखिए राइट इसका आंसर हो गया है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है उत्तर दक्षिण तथा पूरा पश्चिम गलियारे मिलते हैं। जो अभी हमने आपको बताया वही क्वेश्चन आपका फिर से आपका रिपीट हुआ है। यहाँ पर जरूरी नहीं कि सिक्स लेन आपको दिया गया हो, नहीं दिया गया है, लेकिन क्वेश्चन आपका वही है। आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर झांसी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि गंगा नदी निम्न में से किस भाग को राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया है। मतलब गंगा नदी को जो राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया है वो कहाँ से कहाँ घोषित किया गया है? तो इलाहाबाद से हल्दिया, ऑप्शन ए हो जाएगा इलाहाबाद से हल्दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है उत्तर प्रदेश से शुरू होने वाला सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग। उत्तर प्रदेश से कौन से शुरू होता है? उत्तर प्रदेश से शुरू होने वाला सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग एक सौ अड़तीस नंबर यहाँ पर बताना है। यहाँ पर जो आंसर है वो आपका क्या हो जाएगा? एन एच सेवन है, ठीक है। लेकिन वर्तमान में क्या है ये बताइए, इसका जवाब अपडेट में आपको देना है, अपडेट में देना है। इसका अपडेट क्या है? वर्तमान में जो उत्तर प्रदेश से सबसे लंबा राष्ट्रीय जलमार्ग, राष्ट्रीय राजमार्ग है वो कौन सा है? तो आप कहेंगे भैया यहाँ पर 19, वेरी गुड। देखो ये नहीं कह रहा कि भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग तो वो 44 होता है, यहाँ पर पूछ रहा है उत्तर प्रदेश का पूछ रहा है, तो उत्तर प्रदेश में आप कहेंगे आपका 19 नंबर वाला, ठीक है, एन एच उन्नीस, क्या एन एच उन्नीस ये आप कहेंगे, ठीक है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि ताज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा क्या दिया है, ताज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? चलिए यहाँ पर जवाब देना है, ताज अंतर्राष्ट्रीय पूछा गया एक सौ उनतालीस नंबर में। चलिए यहाँ पर जवाब दीजिए, इसका आंसर इनमें से क्या हो जाएगा? चलिए बताइए इसका जवाब इनमें से क्या हो जाएगा। कह रहा है आपसे ताज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, ताज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का निर्माण कहाँ किया जा रहा है?
चलिए भाई, ग्रेटर नोएडा के पास जेवर गाँव पड़ता है, ठीक है, ग्रेटर नोएडा के पास गाँव पड़ता है जेवर। तो भैया ये आपको ऑप्शन है कौन? गौतम बुद्ध नगर। अब इस क्वेश्चन में बहुत लोग क्या होते हैं, गलती कर देते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि ताजमहल जो आपका है वो आगरा में है, लेकिन याद रखिएगा 2001 में दोस्तों, 2001 में उस समय मुख्यमंत्री राजनाथ सिंह थे, जो कि यमुना एक्सप्रेसवे जो सटा हुआ है ग्रेटर नोएडा, उसके पास जेवर गाँव, यहाँ पर आंसर आपको डी लगाना है, ठीक है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से यहाँ पर सुमेलित करना है। हवाई अड्डा दिया है और यहाँ पर नगर दिया गया है। अभी अभी आपने मिलान किया था, ऑप्शन आपको यहाँ फिर से दिखा दे रहे हैं और इस ऑप्शन के अनुसार यहाँ पर आपको जवाब देना है। चलिए भैया, बमरौली कहाँ पर है? बमरौली कहाँ पर है? आपके इलाहाबाद में पहुंचेंगे तो वहां पर आपको हवाई अड्डा मिलेगा बमरौली, यहाँ पर फोर हो गया। चकेरी आप कानपुर जाएंगे तो चकेरी मिलेगा, है ना। यहाँ पर हिंडन जो आपका है वो कहाँ पर है? हिंडन ये गाजियाबाद में है, कहाँ पर है? गाजियाबाद में है। और ये फुर्सतगंज कहाँ पर है? राय जो लेते हैं वो फुर्सत में लेते हैं, तो यहाँ पर आपका इसका वन हो गया, इसका दो हो गया, तो ऑप्शन बन गया आपका यहाँ पर बी नंबर हो गया, ठीक है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा नगर राष्ट्रीय राजमार्ग दो द्वारा नहीं जोड़ा जाता है? चलिए, राष्ट्रीय राजमार्ग दो द्वारा नहीं जोड़ा जाता है, यहाँ पर एक सौ इकतालीस का ऑप्शन जो है यहाँ पर क्या हो जाएगा? तो याद रखिएगा, वाराणसी जाइए, इलाहाबाद जाइए, आगरा जाइए, लेकिन भैया जो लखनऊ होता है ना, तो कानपुर जो रामा देवी है, तो ये यहाँ से इलाहाबाद आ गया, है ना, इसके आगे निकलेंगे तो आगरा वाले को भाग जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर जो लखनऊ है, ये लखनऊ वाला ये ऐसे भाग जाता है, उल्टा भगता है, तो यहाँ पर याद रखिएगा लखनऊ जो आपका है ये एन एच टू के द्वारा नहीं जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि प्रदेश का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? चलिए यहाँ पर जवाब देना है, आपका आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कह रहा है प्रदेश का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग, तो भैया क्वेश्चन के अकॉर्डिंग तो हम कह सकते हैं यहाँ पर एन एच टू है, है ना, लेकिन अपडेट तो आपका आ गया है ना, ये अपडेट आपको देखने को कई बार मिला होगा। एन एच उन्नीस क्या लगाना है? एन एच उन्नीस हमने बताया हमारी क्लास में जो भी क्वेश्चन होंगे अपडेट में आपको जरूर मिलते रहते हैं, ठीक है। तो इसको आपको जवाब क्या देना है? एन एच उन्नीस ये उत्तर प्रदेश का सबसे लंबा है, उत्तर प्रदेश के गाजीपुर को बिहार के पटना से जोड़ता है। कहां से? उत्तर प्रदेश का जो गाजीपुर है और बिहार के पटना से लगभग देखा जाए तो काफी लंबा यह राष्ट्रीय मार्ग है, उन्नीस हजार दो सौ चालीस लगभग काफी बड़ा हो जाता है, ठीक है, क्योंकि इसकी शाखाएं भी होती हैं। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है सूची फर्स्ट को सूची सेकंड। एक बार फिर उड़ाते हैं आप सभी को हवाई अड्डे पर। यहाँ पर देखिए लखनऊ में कौन सा है, जल्दी से बताइए एक सौ तैंतालीस नंबर में लखनऊ में कौन सा है? तो लखनऊ में है अमौसी, यहाँ पर अमौसी आ गए, ठीक है। यहाँ पर वाराणसी में कौन सा है? तो आपका बाबतपुर हो जाएगा, क्योंकि एक क्वेश्चन आपने पढ़ लिया है तो अब दोबारा आपको टेंशन नहीं होना चाहिए। यहाँ पर वन हो जाएगा। कानपुर में है आपका चकेरी, तो यहाँ पर फोर हो जाएगा। और आगरा में है कौन सा? खिरिया, आगरा में है खिरिया, तो यहाँ पर हो गया दो। तो भैया तीन एक चार दो, देखिए कोई ऑप्शन मिल जाएगा, तीन एक चार दो ऑप्शन देखिए डी नंबर है यहाँ पर मिल गया है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है निम्न में से देश का सबसे लंबा आंतरिक राजमार्ग कौन सा है? देश का सबसे लंबा आंतरिक यहाँ पर पूछा गया है जलमार्ग कौन सा है? इलाहाबाद से हल्दिया, याद रखिए इसका आंसर आपका डी हो जाएगा, इलाहाबाद से हल्दिया, ये सबसे लंबा वाटर हाईवे वन आपका दोस्तों आपका है, है ना, यहाँ पर आंसर डी बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है यमुना एक्सप्रेसवे किनके बीच है? यमुना एक्सप्रेसवे किनके बीच है?
145 नंबर आपसे दिया गया है दोस्तों, आगरा से ग्रेटर नोएडा। दोस्तों याद रखिए यमुना एक्सप्रेसवे ग्रेटर नोएडा आगरा को जोड़ता है, है ना, और या यमुना एक्सप्रेसवे को ताज एक्सप्रेस भी कहते हैं, जो कि सिक्स लेन है, है ना, आठ लेन का विस्तार आपका किया जा रहा है, लगभग एक सौ पैंसठ किलोमीटर लंबा भी है आपका है, और एक्सप्रेस को नियंत्रित करने वाली सुविधा भी इसमें की गई है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि यमुना एक्सप्रेसवे कहाँ से नहीं गुजरता है? ये यमुना एक्सप्रेसवे कहाँ से नहीं गुजरता है? एक सौ छियालीस नंबर देना है। देखिए आपके कोई गौतम बुद्ध नगर हो गया, अलीगढ़ हो गया, मथुरा हो गया, लेकिन जो हाथरस है, हाथरस से दोस्तों याद रखिएगा यमुना एक्सप्रेसवे की बात कर रहा है भैया, आप लोग तो यहाँ पर अलीगढ़ बोल रहे हैं, यहाँ पर नेशनल हाईवे की नहीं बात कर रहे हैं, एक्सप्रेसवे यमुना एक्सप्रेसवे की बात कर रहा है, ठीक है, दोनों क्वेश्चन अंतर है। यहाँ पर दिया है कौन सा सुमेलित नहीं है, तो देखिए कानपुर में चकेरी है, वाराणसी में बाबतपुर है, लखनऊ में अमौसी है और आगरा में है खेरिया। क्या है? आगरा में है खेरिया दोस्तों याद रखिएगा। तो ये यहाँ पर फुर्सतगंज ये आपके है तो नहीं है भाई, फुर्सतगंज आपके है रायबरेली, क्योंकि राय लेते हैं फुर्सत में, तो इस कारण से ऑप्शन डी गलत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, Lucknow Agra green field expressway निम्न में से किस जिले में नहीं गुजरेगा? यहाँ पर जवाब देना है, क्या आंसर हो जाएगा? आगरा लखनऊ आगरा ग्रीन एक्सप्रेसवे निम्न में से किस जिले से नहीं गुजरेगा? चलिए एक सौ अड़तालीस का ऑप्शन देना है, यहाँ पर देखिए जवाब इनमें से क्या हो जाएगा, एक सौ अड़तालीस नंबर। देखिए जो कानपुर नगर है ये नगर से नहीं गुजरेगा, याद रखिए कानपुर नगर से नहीं जुड़ेगा, यहाँ पर एक सौ अड़तालीस का ऑप्शन हो जाएगा ये नंबर। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि देश का तीसरा रेल कोच फैक्ट्री स्थापित किया गया है। यहाँ पर जवाब दीजिए कि देश का तीसरा क्या दिया है, देश का तीसरा रेल कोच फैक्ट्री स्थापित किया गया है कहाँ पर? यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, तो आपके रायबरेली में। कहाँ पर? रायबरेली, इसका जो आंसर है राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइएगा कि राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना के उत्तर दक्षिण तथा पूरब पश्चिम गलियारे जो मिलते हैं ये कहाँ मिलते हैं? यहाँ पर बताइए। कह रहा है कि जो राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना थी जिसमें से चार महानगरों को जोड़ा गया था, उन महानगरों में से उत्तर और उत्तर दक्षिण और पूरब पश्चिम की जो गलियारे हैं ये कहाँ मिलते हैं, मतलब इनका जो मिलान केंद्र है वो कहाँ मिलेगा? तो आपका झांसी, झांसी जो आपका है इनका जंक्शन बनता है, यहाँ पर आंसर आपका बी बनेगा। आगे बढ़िएगा, कह रहा है वह स्तूप स्थल जिसका संबंध भगवान बुद्ध के जीवन की किसी घटना से नहीं है, मतलब भगवान बुद्ध के जीवन की घटना से नहीं जुड़ा है, सारनाथ, सांची, बोधगया, कुशीनारा। तो भैया एक सौ, एक सौ इक्यावन का ऑप्शन क्या बनेगा? तो आप कहेंगे सही सारनाथ, यहाँ तो भाषण दिया था इन्होंने, पहला उपदेश दिया था, बोधगया में ज्ञान प्राप्त हुआ था, कुशीनारा में इनकी मृत्यु हुई थी, लेकिन सांची में इनके जीवन से कोई घटना नहीं है। यहाँ पर सांची में क्या है, इनके द्वारा जो अस्थियां थी, इनकी बॉडी की अस्थियों को बांट दिया गया था। और सांची जो कि आपका दोस्तों आप कह सकते हैं सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप आपका है सांची है दोस्तों भारत में। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है निम्न में से उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर हर्षवर्धन ने बौद्ध महासम्मेलन का आयोजन किया था? एक सौ बावन का ऑप्शन देना है। यहाँ पर दोस्तों याद रखिए प्रयाग, क्या हो जाएगा? प्रयाग, इसका जो आंसर है यहाँ पर आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है ओबरा जल विद्युत केंद्र किस नदी पर बनाया गया है? देखो हमने बताया था ना ओबरा जल विद्युत, कल की क्लास में आपको मिला होगा।
ओबरा जल विद्युत केंद्र जो है ये किस नदी पर बनाया गया है? एक सौ तिरपन का ऑप्शन देना है। तो दोस्तों याद रखिए रिहंद नदी पर, किस पर है? रिहंद नदी हो जाएगा। Good evening, good evening, good evening. अगला क्वेश्चन दिया है, नरौरा आणविक संयंत्र अवस्थित है। दोस्तों ये है परमाणविक, मतलब आणविक मतलब परमाणविक हो गया, तो नरौरा आणविक संयंत्र आपका कहां पर है? एक सौ चौवन नंबर में ऑप्शन देखिए बुलंदशहर है ना, बुलंदशहर जो ऑप्शन दिया है यहाँ पर डी नंबर इसका राइट हो जाएगा, बुलंदशहर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि रिलायंस समूह द्वारा 1200 मेगावाट के ताप विद्युत स्टेशन की स्थापना की गई है। ये भी क्वेश्चन आपको इसके पहले वाली क्लास में पढ़ा दिया गया था, है ना। यहाँ पर बताइए तो आप कहेंगे रोजा में, है ना, 155 का ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि निम्न में से किस स्थान पर एक नाभिक, नाभिकीय ऊर्जा परियोजना है? एक सौ छप्पन नंबर में दोस्तों नरौरा, इसका आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है, माता टीला बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर है? माता टीला बहुउद्देशीय परियोजना ये आपके बेतवा नदी पर है, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, निम्न में से कौन तापी परियोजना निजी क्षेत्र का है? कौन सी तापी परियोजना निजी क्षेत्र की है? यहाँ पर देखें तो ये क्वेश्चन आपका अनपरा सी है ना, इसकी कई इकाइयां हैं और ये निजी क्षेत्र की है। अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्न में से कौन तापी परियोजना नहीं है? तापी परियोजना नहीं है तो दोस्तों ये है आपके रिहंद, है ना, रिहंद ये तापी परियोजना मतलब थर्मल पावर प्लांट आपका नहीं है, गैसीय पावर प्लांट होगा। यहाँ पर दिया है ऊर्जा के किस रूप में प्रदूषण की समस्या नहीं होती है। ये देखो इस टॉपिक के क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं लेकिन याद भी हो रहे होंगे। कह रहा है ऊर्जा के किस रूप में प्रदूषण की समस्या नहीं होती है, तो आप कहेंगे जो सूर्य ऊर्जा होती है, सौर ऊर्जा होती है, इससे कोई दिक्कत नहीं होती है प्रदूषण की। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है उत्तर प्रदेश के किस नहर पर सर्वाधिक जल विद्युत उत्पादन केंद्र आपके हैं? एक सौ इकसठ का ऑप्शन देना है भाई, एक सौ इकसठ का ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो ऊपरी गंगा नहर जो आपकी है इसमें सर्वाधिक जल विद्युत आपके हैं, मतलब यहाँ पर देखा जाए तो ऊपरी गंगा नहर जो आपकी है इसे जल का उत्पादन, इसके जल के उत्पादन से बिजली का उत्पादन बहुत ज्यादा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि प्रदेश में, प्रदेश में विद्युत ऊर्जा का सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्रोत क्या है? प्रदेश में विद्युत ऊर्जा का सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्रोत क्या है? एक सौ बासठ नंबर में। चलिए याद रखिए तापी ऊर्जा, याद रखिए यहाँ पर जो थर्मल पावर प्लांट है एनटीपीसी के द्वारा जो भी ऊर्जा होती है तापी ऊर्जा, यहाँ पर thermal power plant option C बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि प्रदेश में तापी संयंत्रों में कौन एनटीपीसी का नहीं है? कौन एनटीपीसी का नहीं है? तो देखो हमने आपको बताया था एनटीपीसी का नहीं है, तो यहाँ पर देखिए ऊंचाहार भी है, टांडा है, औरैया भी है, लेकिन ओबरा जो आपका है एनटीपीसी का नहीं है। रूस के सहयोग से इसमें कई इकाइयां स्थापित की गई थी। अगला क्वेश्चन दिया है शीतला जल विद्युत परियोजना स्थित है, शीतला जल विद्युत परियोजना स्थित है। यहाँ पर देखिए शीतला जल विद्युत परियोजना आपकी झांसी में, कहां पर है? झांसी, ऑप्शन ए बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि प्रदेश के एकमात्र परमाणु विद्युत ऊर्जा केंद्र नरौरा जो कि बुलंदशहर में है, इसकी प्रथम इकाई जो लागू हुई या प्रथम इकाई जो चालू हुई थी, ये कब चालू हुई थी? दोस्तों यहाँ पर देखिए उन्नीस सौ इक्यानवे इसका जो ऑप्शन है यहाँ पर सी नंबर है राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि प्रदेश में वैकल्पिक ऊर्जा के विकास के लिए वैकल्पिक ऊर्जा विकास संस्थान की स्थापना कब की गई थी? वैकल्पिक ऊर्जा के विकास के लिए वैकल्पिक ऊर्जा विकास संस्थान की स्थापना कब की गई थी? एक सौ छियासठ नंबर की अगर बात करें तो दोस्तों आपका जवाब हो जाएगा बी नंबर है उन्नीस सौ तिरासी, इसका आंसर है राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है उत्तर प्रदेश में परमाणु ऊर्जा केंद्र स्थापित है, उत्तर प्रदेश में परमाणु ऊर्जा केंद्र स्थापित है तो आपके कहां पर है? नरौरा, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि ओबरा ताप विद्युत केंद्र की स्थापना किस देश के सहयोग से की गई है?
ओबरा ताप विद्युत केंद्र की स्थापना किस देश के सहयोग से की गई है? यहाँ पर देखिए आपका आंसर क्या हो जाएगा, तो सोवियत संघ जो आपका रूस है उसके सहायता से की गई है, ऑप्शन बनेगा ए नंबर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माता टीला बाँध किस राज्य में स्थित है? माता टीला बाँध किस राज्य में स्थित है? माता टीला बाँध की अगर बात करते हैं तो आपके उत्तर प्रदेश में बेतवा नदी पर है, ऑप्शन सी बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, निम्न में से एनटीपीसी संयंत्रों में से कौन गैस आधारित नहीं है? गैस आधारित नहीं है दोस्तों, देखिए यहाँ पर देखिए जो टांडा है, टांडा हमने बताया था कोयला से यहाँ पर बिजली का निर्माण होता है, जो कि आपके एनटीपीसी के द्वारा ये संयंत्र है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है, उत्तर प्रदेश में अधिकतम क्षेत्रफल वाला जो जनपद है कौन सा है? उत्तर प्रदेश में अधिकतम क्षेत्रफल वाला जनपद यहाँ पर पूछा गया है। यहाँ पर आंसर क्या बनेगा? तो आप कहेंगे सर लखीमपुर जो खीरी है ये आपका सबसे बड़ा क्षेत्रफल वाला जनपद है। आगे बढ़िएगा, 2011 के अनुसार प्रदेश में पुरुष साक्षरता दर, 2011 के अनुसार प्रदेश में पुरुष साक्षरता दर एक सौ बहत्तर नंबर। देखिए यहाँ पर लगभग देखा जाए तो 77.3 परसेंट ये है पुरुष साक्षरता है। यहाँ पर आंसर बी बनेगा। अगला है 2001 के अनुसार कौन सर्वाधिक साक्षर है? बताइए इनमें से सर्वाधिक साक्षर कौन से हैं? यहाँ पर जवाब देना है सर्वाधिक साक्षर कौन से हैं, बौद्ध, ईसाई, जैन या सिख। यहाँ पर एक सौ तिहत्तर नंबर में ऑप्शन सी जो आपके जैन हैं, ये दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार एक के अनुसार ये सर्वाधिक साक्षर हैं। 2011 के अनुसार राज्य में शिशु लिंगानुपात पूछा गया है, तो ये शिशु लिंगानुपात जो आपका है ये ऑप्शन बी 902, ये 2011 के अनुसार दिया गया है। यहाँ पर लिंगानुपात पूछा गया है दोस्तों, यहाँ पर दिया गया है कि 2011 के अनुसार राज्य में महिला आबादी कुल आबादी के लगभग कितनी है? बताइए महिलाएँ कितनी हैं, कितने परसेंट महिलाएँ हैं आपके 2011 के अकॉर्डिंग? तो दोस्तों आप कहेंगे सर 48 परसेंट क्या है महिलाएँ हैं और बावन परसेंट क्या है यहाँ पर कुल आबादी का जो पुरुष हो जाएँगे। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि उत्तर प्रदेश में लिंगानुपात विभेद सर्वाधिक रूप से घटा था। लिंगानुपात का जो अंतर था है ना, वो सर्वाधिक रूप से घटा, ये कब घटा था? तो दोस्तों ये उन्नीस सौ इक्यानवे से 2001 में है ना, यहाँ पर आंसर आपका डी हो जाएगा। और अगर पूछे लिंगानुपात का जो बढ़ा था वो कब, तो आप कहेंगे इकहत्तर वाले में लिंगानुपात अचानक वृद्धि हो गई थी, क्योंकि यहाँ पर बांग्लादेश वाले काफी लगभग 10 लाख लोग अपने भारत में प्रवेश कर दिए थे। यहाँ पर दिया है प्रदेश की जनसंख्या की 10 की वृद्धि दर अधिकतम कब रही? तो भैया जो अभी अभी हमने बताया कि यहाँ पर कह सकते हैं, कह रहे हैं 10 की वृद्धि दर पूछ लिया है, यहाँ पर 10 की वृद्धि दर पूछ लिया है, तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा इक्यानवे से 2001। अगला क्वेश्चन दिया है कि प्रदेश की जनसंख्या में सर्वाधिक 10 की वृद्धि कब हुई? यहाँ पर देखो दिया गया है तो वही क्वेश्चन आपका आंसर हो गया, सी नंबर हो गया। यहाँ पर दिया गया है तो 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में एसटी की सर्वाधिक सांद्रता कहाँ पर है? एसटी जो आपको मिलेगा वो कहाँ मिलेंगे भैया? एसटी ये कहाँ पर आपके सर्वाधिक हैं? तो आप कहेंगे भैया यहाँ पर जो आंसर आपका दिया गया है वो आपका कौन सा हो जाएगा? सोनभद्र में, बिल्कुल सही है, सोनभद्र इसका आंसर जो आपका है सी नंबर हो जाएगा, सोनभद्र हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि 2011 के अनुसार 2011 के अनुसार नगर निगम, केवल निगम क्षेत्र में 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले नगरों का सही क्रम आपको बताना है। निगम क्षेत्र में 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले नगरों का सही क्रम बताना है, वो भी 2021 को 2011 के अनुसार बताना है, ठीक है। अब तो हमारे गाँव भी 10 लाख के ऊपर हो जाएँगे, <laughs> ठीक है, मतलब अब जो परिवर्तन आएगा, आपकी जो जनगणना होगी उसमें तो बहुत कुछ अंतर मिलेगा आपको, ठीक है ना। एक सौ अस्सी की अगर बात करें तो यहाँ पर याद रखिए, देखिए लखनऊ है, कानपुर है, है ना, गाजियाबाद है और आपका आगरा हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों याद रखिएगा लखनऊ, कानपुर, गाजियाबाद और आगरा यहाँ पर हो जाएगा। क्या इसमें से आंसर आपका कानपुर होगा क्या? यहाँ पर जो कानपुर, फिर लखनऊ, फिर गाजियाबाद, फिर आगरा, दोनों में से क्या आंसर मिलेगा बताइए? सबसे ज्यादा इनमें से लखनऊ होगा कि कानपुर होगा? जल्दी बताइए, सभी लोग बताइए जल्दी से। रुक गए सभी लोग, इसको देख सकते हैं आप लोग, ठीक है। इसे देखिएगा, वैसे लखनऊ में जो आपको मिलता है वो लखनऊ मिलता है, ठीक है। कानपुर में महिलाएँ साक्षर रहती हैं, ठीक है। लखनऊ वाला आंसर आप लगाइए, बाकी अपडेट आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। लखनऊ वाला ऑप्शन लगाइएगा। यहाँ पर दिया है 2011 के अनुसार निम्न में से सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला कौन सा है? जनघनत्व जो आपका है, जनघनत्व ये कहाँ मिलेगा? तो जनघनत्व दोस्तों मिलेगा आपकी गाजियाबाद में, है ना। जनघनत्व मतलब ये हुआ कि जगह बहुत छोटी है, है ना, लेकिन जनसंख्या बहुत ज्यादा है, तो यहाँ पर आंसर आपका गाजियाबाद हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर दिया है 2011 के अनुसार सर्वाधिक इस्लाम आबादी वाला जो जिला है वो आपका कौन सा है? यहाँ पर जवाब देना है इस्लाम आबादी। यहाँ पर दोस्तों आपका आंसर क्या हो जाएगा? मेरठ क्षेत्र। जो ऑप्शन है यहाँ पर भी नंबर है मेरठ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2011 के अनुसार सर्वाधिक नगरीय आबादी वाला जनपद कौन सा है? नगरीय आबादी ये आपके गाजियाबाद बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा है 2011 के अनुसार जनसंख्या में किस धार्मिक समुदाय का उत्तर प्रदेश में तीसरा स्थान रहा है? तो भैया देखिए धार्मिक समुदाय में देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में तीसरा स्थान जनसंख्या के अकॉर्डिंग यहाँ पर जो आपका चौरासी का ऑप्शन है वो आपका डी हो जाएगा, सिख हो जाएगा, ये तीस नंबर पे थे। अगला क्वेश्चन दिया गया है 2011 के अनुसार उच्चतम साक्षरता दर आपसे पूछा गया है। उच्चतम साक्षरता दर जो है एक सौ पचासी नंबर में वो ऑप्शन सी कानपुर नगर इसका आंसर है हो जाएगा। साक्षरता में कानपुर आपका है दोस्तों, यहाँ की महिलाएँ भी काफी पढ़ी लिखी हैं। यहाँ पर दिया है जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक साक्षर जिला कौन सा है? तो सर्वाधिक साक्षर जिला पूछे तो आप कहेंगे गौतम बुद्ध नगर, है ना। ऐसे भी याद रखिए कि गौतम बुद्ध बहुत ज्ञानी थे और ज्ञानी लोग कहाँ हैं? गौतम बुद्ध नगर में है, तो ऑप्शन सी बनेगा। अगला क्वेश्चन दिया है 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला जिला इनमें से कौन है? एक सौ सत्तासी का ऑप्शन देना है। यहाँ पर आंसर दोस्तों याद रखिएगा ये जो सीतापुर है, है ना, अनुसूचित जाति मतलब होता है एससी, तो दोस्तों याद रखिएगा जो एससी की संख्या है वो सीतापुर में सर्वाधिक है। यहाँ पर दिया गया अगला क्वेश्चन है कि 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता वाले चार जिलों का सही और वही क्रम बताइएगा। तो हमने बताया गौतम बुद्ध बहुत क्या थे, ज्ञानी थे, इसका मतलब गौतम बुद्ध नगर से ही स्टार्ट करना पड़ेगा, उसके बाद कानपुर, फिर औरैया, फिर इटावा। यहाँ पर आंसर आपको भी लगाना है। याद रखिए गौतम बुद्ध नगर, फिर कानपुर और औरैया दोनों में कॉमन है, लेकिन इटावा भी इसमें से चौथा नंबर है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है 2011 के अनुसार निम्न कथन में से कौन सा सही है? कौन सा सही है? तो देखिए भाई कूट वूट तो नहीं दिया है, जो कूट के चक्कर में गड़बड़ी हो जाए, कूट दिया गया एक सौ नवासी नंबर में कूट दिया गया है। कह रहा है कि न्यूनतम साक्षरता वाला जिला श्रावस्ती है, सही बात है। न्यूनतम साक्षरता वाला जो जिला है वो श्रावस्ती है, मतलब पहला पॉइंट तो सही है। यहाँ पर सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला आपका देवरिया है, जो कि गलत हो जाएगा। फिर दिया है न्यूनतम जनघनत्व वाला जिला ललितपुर है, तो भैया तीसरा सही गया है। नगर निगम क्षेत्र की जनसंख्या के आधार पर राज्य का सर्वाधिक नगर कानपुर नहीं है, तो यहाँ पर एक और तीन जो ऑप्शन है यहाँ पर बी नंबर है वो बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है 2011 के अनुसार राज्य में 1000 बालकों पर बालिका शिशुओं की संख्या जो आपकी रही है वो रही है 902। अभी अभी हमने पढ़ाया था 902। यहाँ पर दिया गया है कि 2001 और 2011 की अवधि में प्रदेश में जनसंख्या वृद्धि दर जो रही, जनसंख्या वृद्धि दर जो रही भैया 2001 से 2011 में वो कितनी रही थी? तो ये रही थी बीस दशमलव दो दो परसेंट। ऑप्शन आपका बनेगा डी नंबर है। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि 2011 के अनुसार जनसंख्या के घटते क्रम में जिलों को व्यवस्थित कर सही कोट आपको चुनना है। यहाँ पर देखिए चुनना है, तो देखिए भैया जिला पूछा गया ना जनसंख्या के घटते क्रम में, तो एक चीज तो आप जानते हैं कि सबसे ज्यादा कहाँ जनसंख्या है, इलाहाबाद में है भैया। इलाहाबाद हमने यहाँ पर पहला ही आपको पॉइंट ले लिया, ठीक है। इलाहाबाद के बाद कहाँ पहुंचे? इलाहाबाद के बाद आप मुरादाबाद, ठीक है। मुरादाबाद के बाद पहुंचेंगे गाजियाबाद, फिर इसके बाद आपका लखनऊ। इस चीज को याद रखिएगा, बाद शब्द वाले जरूर ध्यान दीजिएगा, इलाहाबाद, मुरादाबाद, फिर आपका गाजियाबाद, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर हो गया आपका वन हो जाएगा। यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, क्या आपसे 2011 के अनुसार किस जिले में साक्षरता जो दर थी वो आपकी उच्चतम थी? एक सौ तिरानवे नंबर ऑप्शन देना है। तो यहाँ पर जो गौतम बुद्ध नगर है वो ऑप्शन ए नंबर इसका राइट हो जाएगा। अगला है 2011 के अनुसार निम्न में से क्या सही नहीं है? क्या सही नहीं है? तो यहाँ पर देखिए कह रहा है यहाँ की देश की जनसंख्या का सोलह दशमलव पांच परसेंट निवास करता है, बिल्कुल सही बात कर रहा है। यहाँ देश के सर्वाधिक बच्चे पाए जाते हैं भैया उत्तर प्रदेश में, ये भी सही दिया है। दस की वृद्धि दर दिया है सत्रह दशमलव सात, यही गड़बड़ी है। यहाँ पर गड़बड़ी मिल गई ऑप्शन सी पर, लिंगानुपात तो 912 है ना, यहाँ पर गड़बड़ी ऑप्शन सी पर हो जाएगी। आगे बढ़िएगा, 2011 के अनुसार कूट सही आपको चुनना है। अब कूट में देखिए और कूट में क्या सही है इसको भी चुनिए एक सौ पंचानवे नंबर में। देखिए कह रहा है कि क्षेत्र में चौथा राज्य है, मतलब क्षेत्रफल में देश का चौथा स्थान, मतलब चौथा राज्य है। कह रहा है देश क्षेत्रफल में यह देश का चौथा बड़ा राज्य है, तो सही कूट पूछा गया है। पहला पॉइंट तो सही लग रहा है, है कि नहीं? क्षेत्रफल में देश का चौथा राज्य है, सही है। फिर कह रहा है देश की जनसंख्या में इसका सोलह दशमलव पांच परसेंट प्रतिशत योगदान आपका दिया है। इसका यौन राष्ट्रीय अनुपात औसत से अधिक आपका है, तो ये तो गलत दिया गया है। इसकी साक्षरता दर राष्ट्रीय औसत से कम है, इसकी साक्षरता दर राष्ट्रीय औसत से कम है, तो ये भी नहीं, पहला दूसरा आपका हो जाएगा, ठीक है। पहला दूसरा आपका पॉइंट यहाँ पर हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है। यहाँ पर कह रहा है कि 2011 के अनुसार प्रदेश के किस जिले में सबसे कम महिला साक्षरता है? तो देखिए सबसे कम महिला मतलब सबसे कम पढ़ी लिखी मिलेंगी आपके कहाँ पर है? तो आपके यहाँ पर रामपुर। रामपुर सुने हैं? रामपुर वैसे आपके हर गांव के आसपास देखने को मिलेंगे।
जहां भी जाएंगे रामपुर जरूर मिल जाएगा, चाहे जिले से हो चाहे जो हो, लेकिन ये रामपुर वाला जो है वो आपका जिला है, गांव नहीं है, ये जिला है, ठीक है। रामपुर की एक चीज प्रसिद्ध है चाकू, ठीक है, ऑप्शन डी बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, निम्न में से कौन जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जनपद है? तो भाई याद रखिए जनसंख्या के हिसाब से पूछा गया है। रामपुर की धन्नो थी, अच्छा रामपुर की धन्नो थी, एक सौ सत्तानवे नंबर ऑप्शन देना है, इलाहाबाद हो जाएगा सी नंबर। अगला है 2011 के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो यहाँ पर देखिए एक सौ अट्ठानवे वाला जो ऑप्शन है, यहाँ पर देखिए गौतम बुद्ध नगर ऑप्शन ए बनेगा। अगला है 2000 जनगणना 2011 के अनुसार सबसे कम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो देखिए सबसे कम कौन सा है, तो इनमें से जो आपका दिया गया है महोबा, है ना, कौन दिया है, महोबा हो जाएगा। यहाँ पर सबसे कम जनसंख्या पूछा गया है, याद रखिए बहुत ज्यादा क्वेश्चन यहाँ से बनता है। ये क्वेश्चन पिछली बार वीडियो एग्जाम में पूछा गया था, देख लीजिएगा, चेक कर लीजिएगा, ये क्वेश्चन पिछली बार पूछा गया था, ठीक है ना। यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि जनगणना 2011 के अनुसार राज्य में 10 लाख ही नगरों की संख्या कितनी है? तो भाई 2011 के अनुसार बताइएगा, प्रेजेंट टाइम के हिसाब मत लगाइए, लड़ाई कर लो हमसे, ठीक है। याद रखिए 10 लाख ही यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा बी नंबर है, यहाँ पर 7 हो जाएगा।
क्या है। धन्यवाद सभी को, जय हिंद, वंदे मातरम।